नमस्कार आदाब, मैं अशर यासिर, स्वागत है आपका siasat tv के hindi samachar में। सबसे पहले देखते हैं हेडलाइंस। बंगाल प्रोटेस्ट वाले बयान पर ममता बनर्जी का बड़ा बयान, कहा मैंने छात्रों के खिलाफ एक भी शब्द नहीं बोला। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए जेपी नड्डा अमित शाह की अहम बैठक, उम्मीदवारों के नाम पर होगा मंथन। अफगानिस्तान से लेकर पाकिस्तान तक कांपी धरती, दिल्ली नोएडा गाजियाबाद में भी आया भूकंप। स्मृति ईरानी के बदले सुर का राहुल गांधी बचकानी हरकतें करते हैं, कोई गलतफहमी में ना रहे। योगी का समाजवादी पार्टी पर तंज, कहा लाल टोपी वालों के कारनामे हैं काले, आप सब हैं परिचित। बीजेपी नेता बृजभूषण शरण सिंह को हाई कोर्ट से झटका, जज ने कहा अगर आप आरोप रद्द कराना चाहते हैं तो आ सकते हैं। जम्मू कश्मीर में कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस के गठबंधन पर सचिन पायलट की आई प्रतिक्रिया। अब समाचार विस्तार से। कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर के साथ हुए अत्याचार का मामले को लेकर न्याय की मांग को लेकर सरकारी अस्पताल के डॉक्टर विरोध कर रहे हैं। उनके इस आंदोलन पर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा था कि एक एफआईआर उनके भविष्य को बर्बाद कर सकती है। उनके इस बयान के बाद ममता बनर्जी पर विपक्ष हमलावर है। विपक्ष का आरोप है कि सीएम ममता बनर्जी छात्रों को डराने की कोशिश कर रही हैं। इस बीच ममता बनर्जी ने एक और बयान दिया है। अपने भाषण को लेकर सफाई देते हुए उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा है कि मुझे कुछ प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल मीडिया में एक दुर्भावनापूर्ण दुष्प्रचार अभियान का पता चला है जो कल हमारे छात्रों के कार्यक्रम में मेरे द्वारा दिए गए भाषण को लेकर फैलाया गया है। मैं साफ तौर पर कहना चाहती हूँ कि मैंने छात्रों या उनके आंदोलन के खिलाफ एक भी शब्द नहीं कहा है। मैं उनके आंदोलन का पूरा समर्थन करती हूँ, उनका आंदोलन सच्चा है। मैंने उन्हें कभी धमकी नहीं दी, जैसा कि कुछ लोग मुझ पर आरोप लगा रहे हैं। ये आरोप पूरी तरह से गलत हैं। उन्होंने आगे कहा है कि मैंने बीजेपी के खिलाफ बोला है। मैंने उनके खिलाफ इसलिए बोला है क्योंकि वो केंद्र सरकार की मदद से हमारे राज्य में लोकतंत्र को खतरे में डाल रहे हैं। वो राज्य में अराजकता पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने उनके खिलाफ आवाज उठाई है। आगे उन्होंने कहा है कि मैं ये भी स्पष्ट करना चाहती हूँ कि जिस वाक्यांश का मैंने कल अपने भाषण में उपयोग किया था वो श्री रामकृष्ण परमहंस देव की लाइन है। उन्होंने कहा है कि कभी-कभी आवाज उठाने की जरूरत होती है। जब अपराध और आपराधिक घटनाएं होती हैं तो विरोध की आवाज उठानी ही पड़ती है। मैंने उसी संदर्भ में इस बात को कहा था।
हरियाणा विधानसभा चुनाव के मद्देनजर उम्मीदवारों के नाम पर अंतिम मुहर लगाने के लिए आज शाम को बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की अध्यक्षता और प्रधानमंत्री NarendraModi की मौजूदगी में पार्टी के केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होनी है। केंद्रीय चुनाव समिति की महत्वपूर्ण बैठक से पहले भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के आवास पर हरियाणा भाजपा कोर ग्रुप के नेताओं की भी अहम बैठक हुई है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस बैठक में हरियाणा प्रदेश भाजपा कोर ग्रुप के नेताओं के साथ उम्मीदवारों के नाम पर विचार मंथन कर रहे हैं। बैठक में पार्टी के राष्ट्रीय संगठन महासचिव बीएल संतोष, केंद्रीय मंत्री एवं हरियाणा के प्रदेश चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान, हरियाणा के प्रदेश चुनाव सह प्रभारी एवं त्रिपुरा के पूर्व मुख्यमंत्री बिप्लब देव, हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी, हरियाणा के प्रदेश अध्यक्ष मोहन लाल बडौली, केंद्रीय मंत्री एवं हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, केंद्रीय मंत्री एवं हरियाणा से सांसद राव इंद्रजीत सिंह और कृष्णपाल गुर्जर सहित प्रदेश से जुड़े कई अन्य अहम नेता भी मौजूद हैं। जेपी नड्डा के आवास पर चल रही बैठक से पहले आज सुबह ही हरियाणा के प्रदेश चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान के आवास पर भी हरियाणा भाजपा के नेताओं की बैठक हुई। वहीं आपको बता दें कि जेपी नड्डा के आवास पर चल रही बैठक में सीट वाइज उम्मीदवारों के नाम पर चर्चा कर एक अंतिम पैनल तैयार किया जाएगा, जिसे अंतरिम मंजूरी के लिए आज शाम को होने वाली पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में रखा जाएगा। वहीं साथ आपको बता दें कि हरियाणा में नब्बे सीटों पर एक अक्टूबर को चुनाव होना है। वोटों की गिनती चार अक्टूबर को कराई जाएगी। हरियाणा विधानसभा का कार्यकाल तीन नवंबर दो हज़ार चौबीस को समाप्त होने वाला है। आज अफगानिस्तान में पाँच दशमलव सात तीव्रता का भूकंप आया। इसके झटके भारत में भी महसूस किए गए। दिल्ली एनसीआर और राजस्थान के कुछ इलाकों में भूकंप ने लोगों को डरा दिया। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र के मुताबिक आज सुबह ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट पर काबुल से दो सौ सतहत्तर किलोमीटर उत्तर पूर्व में दो सौ पचपन किलोमीटर की गहराई पर पाँच दशमलव सात तीव्रता का भूकंप आया। आज सुबह अफगानिस्तान में आए भूकंप ने पाकिस्तान में भी असर दिखाया। JammuKashmir और पाकिस्तान के कुछ हिस्सों में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। वहीं पाकिस्तान के इस्लामाबाद, पेशावर, रावलपिंडी, सरगोधा, फैसलाबाद और आसपास के इलाकों में भी धरती हिली। पाकिस्तान में भूकंप की तीव्रता पाँच दशमलव चार आंकी गई है। पाकिस्तान के पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के कुछ हिस्सों में भूकंप के झटके महसूस किए गए। अफगानिस्तान में ये भूकंप ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट पर आया था, जिसका असर दिल्ली एनसीआर में भी देखा गया। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र के मुताबिक सुबह ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट पर काबुल से दो सौ सतहत्तर किलोमीटर उत्तर पूर्व में दो सौ पचपन किलोमीटर की गहराई पर पाँच दशमलव सात तीव्रता का भूकंप आया। धरती हिलते ही लोग घरों से बाहर निकल गए। हालांकि अभी तक किसी तरह के नुकसान की खबर नहीं आई है। इसका असर दिल्ली एनसीआर में भी महसूस किया गया। दिल्ली, नोएडा और गाजियाबाद में भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप के झटके पाकिस्तान और भारत के पड़ोसी इलाकों में भी महसूस किए गए। पाकिस्तान में इस्लामाबाद, पंजाब के कुछ हिस्सों और खैबर पख्तूनख्वा प्रांतों में झटके महसूस किए गए, जिसको लेकर लोगों ने एक्स पर पोस्ट भी किया है।
कोलकाता के RGKar medical college and hospital rape कांड पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के बयान पर कांग्रेस नेता पवन खेरा ने कहा है कि राष्ट्रपति ने जो ये मुद्दा उठाया है हम उसका स्वागत करते हैं, लेकिन उन्हें उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद, महाराष्ट्र के बदलापुर, कोल्हापुर, रत्नागिरी, पुणे, राजस्थान के जोधपुर के तमाम वारदातों का भी जिक्र करना चाहिए, ताकि ऐसा ना लगे कि वो एक राज्य को लेकर बस बोल रही हैं।
बिल्कुल, राष्ट्रपति महोदया ने जो ये मुद्दा उठाया उसका हम स्वागत करते हैं, क्योंकि जितने ऊंचे पर, पद पर बैठे हुए लोग इन मुद्दों की बात करेंगे उतना सरकारों का ध्यान इन मुद्दों पर जाएगा। लेकिन राष्ट्रपति महोदया को उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद का भी जिक्र करना चाहिए, महाराष्ट्र के बदलापुर, कोल्हापुर, रत्नागिरी, पुणे, इन सब हादसों का, राजस्थान के जोधपुर, तमाम वारदातों का जिक्र करना चाहिए, ताकि ऐसा ना लगे कि राष्ट्रपति महोदया सिर्फ एक राज्य विशेष।
गुजरात में लगातार हो रही बारिश की वजह से वहां के हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं। अभी तक 18,000 लोगों को निकाला जा चुका है। वहीं अभी तक 29 लोगों की मौत हुई है। मौसम विभाग ने 30 अगस्त तक भारी बारिश को लेकर अलर्ट भी जारी किया है। इसी बीच एक व्यक्ति ने कहा है कि बारिश की वजह से जलभराव से उसकी 3 कारें बर्बाद हो गई हैं।
अपने कच्चे मकान में अगर रह रहे हैं तो अपने पक्के मकान में शिफ्ट जाए और वाड़ी में और रिवर बैंक में, रिवर बेड के एरिया में कोई जो अपना घर है वो रहे तो वो वहाँ पे ये ना जाए और अपने गांव में अपने पक्के मकान में अपने शिफ्ट हो जाए। अगर नहीं है पक्का मकान तो हमारी जो रेस्क्यू सेंटर हमने खोल रखे गांव में, जो हमारी स्कूल्स है वहाँ पे वो पंचायत मंत्री या सरपंच का कांटेक्ट करके वहाँ पे शिफ्ट हो जाए। वहाँ पे खाने पीने की भी सुविधा हम लोग दे देंगे। तो इस तरह से ये अब हाल में ये हमारी ये पब्लिक को अनुरोध है। और बारिश के अंदर जो लोगों को रेस्क्यू भी हमने आज बहुत किया है। कुछ लोगों का कॉल आया, डिस्ट्रेस कॉल आया कि हमारे प्रॉब्लम है, तो हमारे एयरफोर्स से हमने दो कल एयरलिफ्ट किया है 15 से 20 लोगों को। हमारी एसडीआरएफ टीम ने भी 80 टू 90 परसेंट को बचाया है। बाकी के।
जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव को लेकर लगातार तैयारियां जोर शोर से जारी हैं। इस बीच बीजेपी नेता और बीजेपी उम्मीदवार ठाकुर रणधीर सिंह ने जम्मू कश्मीर में हो रहे आतंकी हमलों को लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि मैं आपको बताऊं, राज्य के जो इलेक्शंस हैं, इस इलेक्शन को डिस्टर्ब करने की कोशिश की जा रही है। जिन पार्टियों का उनसे लेना देना है वो चाहते हैं कि डरा धमका कर वोट कम से कम डाले जाएं।
और डेवलपमेंट की साइड लोग आज डेवलपमेंट की बात करते हैं, हम आज मिलिटेंसी की बात नहीं करते, लेकिन पाकिस्तान ने अपना काम लगातार जारी किया और रखा हुआ। अ, मैं आपको बताऊं बात के ये जो इलेक्शन है, इलेक्शन को डिस्टर्ब करने की कोशिश की जा रही है। जो जिन पार्टियों का उनसे लेना देना है वो शायद वो इन्वॉल्वमेंट करके तो वो चाहते हैं कि लोगों को डरा धमका के वोट कम से कम वोट हो, ताकि वो पहले की तरह चार हजार, दस हजार, पंद्रह हजार वोट लेके तो अपने अपनी कामयाबी लें। पर मुझे लगता है कि लोगों ने माइंड बनाया हुआ है। आपने देखा होगा कश्मीर में कितने परसेंट वोटिंग हुई है पार्लियामेंट इलेक्शन में, तो लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे, अपनी मर्जी का कैंडिडेट बनाएंगे। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को लोग भारी मतों से जिताने वाले हैं।
लंबे समय बाद पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के नेता स्मृति ईरानी कांग्रेस सांसद राहुल गांधी को लेकर बात करती हुई नजर आई हैं। उनका कहना है कि राहुल गांधी ने अपनी पॉलिटिक्स को बदला है और किसी को भी इस गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए कि वो बचकानी हरकतें करते हैं। स्मृति ईरानी ने कहा है कि राहुल गांधी जो भी करते हैं उसका कोई ना कोई मकसद होता है। इस बार के लोकसभा चुनाव में अमेठी से स्मृति ईरानी हार गई थी और कांग्रेस के किशोरी लाल शर्मा जीते थे। चुनाव के बाद वो पहली बार राहुल गांधी को लेकर इतनी बातें करती दिखी हैं। स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी की पॉलिटिक्स से लेकर उनके हर कदम पर बात की और कहा है कि उनके किसी भी हरकत को बचकाना नहीं समझना चाहिए। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी संसद में सफेद टी शर्ट पहन कर आते हैं तो इसके पीछे भी एक मकसद है। उनका पार्लियामेंट में ऐसे आना युवा पीढ़ी के लिए संदेश होता है ताकि युवा उनसे कनेक्ट करें। स्मृति ईरानी ने कहा है कि मुझे लगता है कि राहुल गांधी की पॉलिटिक्स में भी चेंज आया है। उनको लगता है कि उन्होंने सफलता को चख लिया है। वहीं अगर आप देखेंगे कि वो हर जगह जाकर जाति को लेकर बोलते हैं। इतने साल की राजनीति में पहली बार वो इंटरनेशनल बोल रहे हैं। वो संसद में सफेद टी शर्ट पहनकर आते हैं। वो जानते हैं उस व्हाइट टी शर्ट का युवा पीढ़ी में क्या संदेश देना चाह रहे हैं। तो हम इस गलतफहमी में ना रहें कि आपको अच्छा लगे, बुरा लगे या बचकाना लगे, लेकिन वो जो भी कर रहे हैं वो एक अलग तरह की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने झारखंड मुक्ति मोर्चा में अपने सियासी सफर को समाप्त कर दिया है। बुधवार को उन्होंने पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद उन्होंने विधायक और मंत्री पद से भी इस्तीफा दे दिया। उन्होंने दिल्ली से रांची पहुंचने के बाद ऐलान किया था कि वो आज इस्तीफा देंगे। अब वो 30 अगस्त को बीजेपी में शामिल होंगे। चंपई सोरेन के साथ उनके बेटे बाबूलाल सोरेन भी बीजेपी में शामिल हो सकते हैं।
आना बड़ा सोच समझ के हमने उस पार्टी में ज्वाइन करने जा रहा है और वहां से हम आदिवासी के अस्तित्व को बचाएंगे।
क्या सरकार के पद
जो आदिवासी अस्तित्व जो आज मिटते जा रहा है, जनसंख्या घटते जा रहा है, हम उस जगह से आवाज उठाएंगे पूरा झारखंड प्रदेश में।
अच्छा, कल आपका क्या प्रोग्राम?
कल तो हमारा सदस्यता ग्रहण करना है भारतीय जनता पार्टी। कल के बाद में जो हमको जो जिम्मा देंगे बस उसी जिम्मा को निभाएंगे प्रदेश में।
महाराष्ट्र की आईसीसी प्रभारी रमेश चेन्निथला ने आज कहा है कि महाविकास अघाड़ी में कोई मतभेद नहीं है, वो आगामी विधानसभा चुनाव मिलकर लड़ेंगे। केरल के पूर्व गृह मंत्री ने यह भी कहा है कि विपक्षी गठबंधन के नेता जल्द ही सीटों के बंटवारे पर एक और दौर की चर्चा करेंगे। चार बार के सांसद ने संवाददाताओं से कहा है कि महाविकास अघाड़ी मिलकर चुनाव लड़ेगा, कोई मतभेद नहीं। सीटों के बंटवारे पर दो दौर की चर्चा हो चुकी है। एक सितंबर को हमारे नेता एक और दौर की चर्चा करेंगे।
एमवीए के नाम पे चुनाव लड़ रहे हैं। मुख्यमंत्री कौन होगा इसके चुनाव के बाद हम डिसाइड करेंगे। इंडिया अलायंस में भी प्रधानमंत्री के चेहरा को आगे नहीं रखा था हम लोग। उसी तरह एमवीए के में, एमवीए में भी हम लोग किसी को प्रधान मुख्यमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट नहीं करता हूँ।
कांग्रेस सबसे ज्यादा सीट लड़ने वाली है क्या महाराष्ट्र में?
एमवीए सबसे ज्यादा सीट लड़ने वाले हैं।
आपकी पार्टी कितना लड़ेगी?
हमारा पार्टी सक्षम है, कांग्रेस पार्टी सबसे बड़े पार्टी है, लेकिन एमवीए एक अलायंस है, अलायंस में हम लोग अलायंस की धर्म को पालन करते हैं, गठबंधन के धर्म को पालन करके हम लोग आगे जाएंगे। हमारे गठबंधन, गठबंधन में कोई तरह की मतभेद नहीं होगा, सबको लेके चलेगा। कोalition धर्म हम पालन करके।
कांग्रेस नेता सुरेंद्र राजपूत ने पश्चिम बंगाल में रेप हत्याकांड मामले पर बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा है कि महिला को न्याय और उसके रेपिस्टों को फांसी मिलनी चाहिए। इस मामले में जो भी दोषी है उन्हें कानून के तहत कठोरतम दंड मिलना चाहिए। लेकिन जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के लोग बंगाल के लोगों को उकसा रहे हैं और अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं, ये लोकतंत्र को कमजोर बना रहा है।
सामने से भी जवाब आएगा और इस तरीके के प्रत्युत्तर जो हैं लोकतंत्र को कमजोर करते हैं। हम महामहिम राष्ट्रपति जी के भय से, भयभीत होने से और निराश होने से अपने आप को संबद्ध करते हैं। महामन-, महामहिम जी को भयभीत बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन उन्हें भयभीत मणिपुर में भी होना चाहिए, जहां पर लगातार जघन्य अपराध चल रहे हैं, नग्न महिलाओं की परेड कराई जा रही है। उन्हें भयभीत बिहार की घटना पर भी होना चाहिए, उन्हें निराश और भयभीत महाराष्ट्र की घटना पर भी होना चाहिए, उत्तर प्रदेश में हाथरस की घटना पर भी होना चाहिए, राजस्थान की घटनाओं पर भी होना चाहिए। हमारे अगर महामहिम जी इन सब जगहों के लिए भी भयभीत होती हैं तो हमें लगेगा कि महामहिम।
महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग में 30 फीट के छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा एक साल पूरा होने से पहले ही गिर गई। शिवाजी महाराज की मूर्ति गिरने के बाद महाराष्ट्र की महायुति सरकार विपक्ष के निशाने पर आ चुकी है। शिवसेना यूबीटी सांसद संजय राउत ने एक बार फिर इसको लेकर एकनाथ शिंदे सरकार पर बड़ा आरोप लगाया है। इसके साथ ही संजय राउत ने इस मामले में बड़े स्तर पर हुए भ्रष्टाचार का भी दावा करते हुए महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजीत पवार के इस्तीफे की भी मांग की है।
मूर्ति इसलिए टूटी है कि उसमें जो व्यवहार हुआ है, मूर्ति में कितना खर्चा हुआ है, ऑफिशियल आने दो। कोई बोलते हैं 2000 करोड़, कोई बोलते हैं 500 करोड़, कोई बोलते हैं 3000 करोड़। सामने आइए, हाँ, कितना खर्चा हुआ है, उसमें से कितनी लागत लगी है, कितना खर्चा हुआ है, किसने कितना कमीशन खाया है। शिवाजी महाराज के काम में जो शिवाजी महाराज ने इस तरह से यहाँ प्रशासन चलाया, लोग आज भी कहते हैं कि अगर राज चलाना है तो शिवाजी महाराज जैसे चलाए। जनता की जो खेती है उसमें से एक कांड़ी बोलते हैं, उसको भी हाथ मत लगाइए, वो ऐसा उनको ऑर्डर था उस वक्त अपने सरदारों को और अपने सैनिकों को। जनता को तकलीफ मत दीजिए, जनता के साथ कोई गैर व्यवहार, भ्रष्टाचार मत।
गुलाम नबी आज़ाद ने कांग्रेस से अलग होकर अपनी party democratic progressive Azad party बनाई थी, लेकिन चुनाव में अपनी राजनीतिक क्षमता दिखाने से पहले ही वो मैदान से हटते दिख रहे हैं। अब ये जानकारी सामने आ रही कि वो अपने आप को विधानसभा चुनाव के कैंपेन से दूर रखेंगे। इसके पीछे व्यक्तिगत कारण बताया जा रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक डीपीएपी के नेताओं को ये जानकारी दी गई कि गुलाम नबी आज़ाद अस्वस्थ हैं और संभवतः वो चुनाव प्रचार नहीं करेंगे। हालांकि कुछ समय के बाद आधिकारिक तौर पर यह कह दिया गया कि वो प्रचार नहीं करेंगे। गुलाम नबी आज़ाद ने कहा है कि अप्रत्याशित परिस्थितियों के कारण मुझे प्रचार से पीछे हटना पड़ रहा है। प्रत्याशियों को ये देखना चाहिए कि वो मेरी मौजूदगी के बिना प्रचार जारी रख सकते हैं या नहीं। अगर उन्हें लगता है कि मेरी गैर मौजूदगी उनकी संभावना को प्रभावित करेगी, वो अपना नामांकन वापस ले सकते हैं। डीपीएपी के तेरह प्रत्याशियों ने पहले चरण के लिए नामांकन दाखिल किया है। हालांकि दोनों सीट के प्रत्याशी एडवोकेट सलीम का कहना है कि उन्हें गुलाम नबी आजाद की ओर से कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है। वहीं डीपीएपी के प्रवक्ता सलमान निजामी ने कहा है कि आजाद साहब ने कहा था कि वो स्वास्थ्य कारणों से प्रचार नहीं कर सकते हैं। ऐसे में अगर किसी प्रत्याशी को लगता है कि वो उनकी गैर मौजूदगी में चुनाव नहीं लड़ सकता है तो वो अपनी उम्मीदवारी वापस ले सकता है। निजामी ने कहा है कि गुलाम नबी आजाद ने ये पहले चरण के लिए कहा है, जिसमें नामांकन वापस लेने की आखिरी तारीख तीस अगस्त है। झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी के नेता मनोज पांडे ने चंपई सोरेन के भाजपा में शामिल होने पर कहा है कि ये उनका व्यक्तिगत फैसला है। लाख कोशिशों के बावजूद यदि वो दूसरे दल में शामिल हो रहे हैं तो ये उनका निर्णय है। आगे आने वाले दिनों में जनता की प्रतिक्रिया क्या होगी, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन जब अपना कोई पार्टी छोड़कर जाता है तो तकलीफ तो होती है।
लेकिन तकलीफ होती है जब अपने छोड़कर जाते हैं, वो भी चंपई बाबू सरीखे लोग जो अभिभावक की भूमिका में हमारी पार्टी में थे और पार्टी ने हर संभव प्रयास किया उनको मान सम्मान देने का। मुख्यमंत्री पद की कुर्सी तक दी गई उनको, उसके बावजूद वो अगर असंतुष्ट हैं तो इसमें पार्टी मुझे नहीं लगता है और क्या कुछ कर पाएगी। अब आने वाला समय देखिए कितना उनको रिस्पांस मिलता है, लेकिन ये बात भी सत्य है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा की जो ताकत है वो यहाँ की जनता की बदौलत है, हमारे नेता हेमंत सोरेन की प्रतिबद्धता की बदौलत है, हमारी जो सोच है, हमारी जो नीति और नियत है उसकी बदौलत है और उसमें कोई परिवर्तन नहीं है। आने वाला समय फिर से हमारा होगा, हम फिर काबिज होंगे झारखंड की सत्ता पर और समय नजदीक है, दो महीने बाद सामने होगा।
यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज कानपुर में जिला स्तरीय मेगा रोजगार और श्रवण मेले में हिस्सा लिया। इस दौरान उन्होंने एक जनसभा को संबोधित करते हुए समाजवादी पार्टी पर जमकर जुबानी हमले किए। उन्होंने कहा है कि लाल टोपी वाले काले कारनामों के लिए जाने जाते हैं। योगी ने कहा है कि कांग्रेस और सपा की पहचान दंगा और अराजकवादी रही है। सपा राज्य में अराजकता पैदा करना चाहती है। सपा की पहचान गुंडागर्दी वाली पहचान है। अयोध्या में सपा का नेता निषाद पार्टी की लड़की के साथ रेप करता है। अयोध्या में सपा का नेता बेशर्मी से उसको बचाता है।
लेकिन इससे पहले के दृश्य क्या थे? बहनों और भाइयों, मैं भी आ रहा था, कार्यक्रम स्थल पर आ रहा था, और जैसे ही मैंने वित्त मंत्री से पूछा, हम दोनों एक ही गाड़ी में थे, मैंने कहा खन्ना जी आपने इस इमारत को देखा है क्या है? खन्ना जी ने कहा हां, यही लाल इमली है। बहनों और भाइयों, कानपुर की लाल इमली जो कानपुर की पहचान बन चुकी थी, क्यों बंद हो गई? ये कांग्रेस के बेईमानी और भ्रष्टाचार का एक स्मारक बन चुका है, जहां यहां के नौजवानों को नौकरी और रोजगार मिलना चाहिए था, हजारों लोगों के परिवारों का पेट पलता, आज वो इनके भ्रष्टाचार का एक स्मारक बनकर के चिढ़ा रहा है। लेकिन हमारी सरकार ने तय किया है, लाल इमली का पुनरुद्धार करने के एक बड़े पैकेज के साथ हमारी सरकार आगे बढ़ने जा रही है।
भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व प्रमुख और बीजेपी नेता बृजभूषण शरण सिंह को दिल्ली हाईकोर्ट से आज बड़ा झटका लगा है। हाईकोर्ट ने पहलवानों के आरोपों के मामले में दायर बृजभूषण की याचिका पर फिलहाल सुनवाई से इनकार कर दिया है। हाईकोर्ट ने कहा है कि उन्होंने अपने खिलाफ आरोप तय करने के आदेश और कार्रवाई को चुनौती देने के लिए एक ही याचिका क्यों दायर की है। बृजभूषण शरण सिंह ने दिल्ली हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करते हुए महिला पहलवानों के यौन उत्पीड़न के मामले में दर्ज एफआईआर और आरोपों को रद्द करने की मांग की थी। बार एंड बेंच की रिपोर्ट के मुताबिक याचिका पर जस्टिस नीना बंसल कृष्णा ने आज सिंह से पूछा है कि उन्होंने अपने खिलाफ आरोप तय करने के आदेश और कार्रवाई को चुनौती देने के लिए एक ही याचिका क्यों दायर की है। जज ने कहा है कि हर चीज पर एक सर्वव्यापी आदेश नहीं हो सकता है। यदि आप आरोपों पर आदेश को रद्द करना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं। एक बार मुकदमा शुरू हो जाने के बाद ये एक अप्रत्यक्ष तरीका है। दिल्ली हाईकोर्ट ने यौन उत्पीड़न मामले में दर्ज एफआईआर और आरोप रद्द करने का अनुरोध वाली दलीलों पर नोट दाखिल करने का समय दिया है। कोर्ट ने सुनवाई की अगली तारीख 26 सितंबर तय की है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर जमकर निशाना साधा। गिरिराज सिंह ने कहा है कि बंगाल में ममता बनर्जी हार चुकी हैं, अपनी लोकप्रियता खो चुकी हैं, इसलिए वो अलोकतांत्रिक भाषा बोल रही हैं, संघीय ढांचे को भी तोड़ रही हैं। गिरिराज ने कहा है कि लालू प्रसाद यादव हों, तेजस्वी यादव हों, राहुल गांधी हों, इनके लिए बलात्कार बंगाल में इनको नहीं दिखता है, ये ममता बनर्जी के साथ खड़े दिखाई देते हैं।
ममता कह रही है NarendraModi इस्तीफा दें, वो इस्तीफा नहीं देंगी, और बंगाल जलेगा तो बिहार जलेगा, उड़ीसा जलेगा, झारखंड जलेगा।
ना ये जुबान कोई लोकतांत्रिक व्यक्ति का हो ही नहीं सकता, मुख्यमंत्री का। MamataBanerjee जो नॉर्थ कोरिया के प्रेसिडेंट हैं किम जोंग, वो अपने विपक्ष को बर्दाश्त नहीं करते, उसी तरह ममता बनर्जी अपने विपक्ष की बात को बर्दाश्त नहीं।
मध्य प्रदेश के कटनी में जीआरपी थाने में बच्चे और महिला की पिटाई मामले को लेकर राज्य सरकार कांग्रेस के निशाने पर है। राज्य की प्रमुख विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने मध्य प्रदेश सरकार पर निशाना साधा है। इसे लेकर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी और कमलनाथ ने राज्य सरकार पर भी निशाना साधा। वहीं आज कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने कटनी जाकर पीड़ित परिवार से मिलने की भी बात कही है। धरना प्रदर्शन होने की संभावना जताई गई है। हालाँकि कटनी कलेक्ट्रेट की ओर से कटनी में शांति का माहौल बनाए रखने के लिए आदेश जारी किया गया है, जिसके तहत यहां जुलूस और प्रदर्शनी पर रोक लगा दी गई है। वहीं अब इसी पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष की प्रतिक्रिया आई है।
कटनी का मामला मुझे भी ये ध्यान में आया है और जिस प्रकार से जो घटना हुई है दुर्भाग्यजनक है। किसी भी व्यक्ति को, चाहे वो अपराधी के रिलेटिव हैं या परिवार के हैं, अपराधी अपराधी है, लेकिन अपराधी के परिवार के साथ इस प्रकार का ट्रीटमेंट देना, ये जिन्होंने किया है उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होगी। अभी वहां के जो थाना प्रभारी हैं उनको वहां से शिफ्ट किया है और एआईजी स्तर के अधिकारी को जांच दी है और जांच के बाद जो चीज आएंगी तो कड़ी से कड़ी कार्रवाई इनके खिलाफ होगी और ऐसे लोग बचेंगे नहीं। मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार है, इस प्रकार का अगर किसी ने कृत्य किया है तो उसे।
जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव को लेकर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने गठबंधन किया। इसको लेकर कांग्रेस लगातार बीजेपी के निशाने पर है। इसी बीच राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम और कांग्रेस नेता सचिन पायलट के भी गठबंधन पर प्रतिक्रिया आई है। उन्होंने कहा है कि उनकी पार्टी ने पूर्ववर्ती राज्य की बेहतरी के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन किया है। कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का गठबंधन कोई नया नहीं है। लोकसभा चुनाव में भी यह गठबंधन किया गया था। पत्रकारों से बातचीत करते हुए सचिन पायलट ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने जम्मू कश्मीर में पीडीपी के साथ गठबंधन किया था, बाद में उसके नेताओं को ही जेल में डाल दिया क्योंकि उनकी करनी और कथनी में बहुत अंतर होता है। उन्होंने कहा है कि लोग सब कुछ समझ गए हैं। हमने जम्मू कश्मीर की बेहतरी के लिए जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के लिए गठबंधन बनाया है। सचिन पायलट ने कहा है कि केंद्र सरकार दिल्ली में बैठकर जम्मू कश्मीर में शासन कर रही है, वहाँ के लोगों पर अत्याचार किए जा रहे हैं। हमने गठबंधन इसलिए बनाया है ताकि लोगों का लोकतंत्र पर विश्वास बना रहे। केंद्र ने अगस्त दो हजार उन्नीस में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के प्रावधानों को निरस्त कर दिया और जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया। साथ ही आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में तीन चरणों में अठारह सितंबर, पच्चीस सितंबर और एक अक्टूबर को मतदान होगा और वोटों की गिनती चार अक्टूबर को होनी है। कांग्रेस नेता ने राजस्थान में विधानसभा उपचुनाव पर बोलते हुए कहा कि हमारे साथ हमारे सभी नेताओं ने तैयारी कर ली है। प्रदेश के कार्यकर्ता और नेता एकजुट हैं। चुनाव की रणनीति के लिए मंगलवार और बुधवार को बैठक हुई। लोकसभा चुनाव के नतीजों को देखकर लगता है कि अब हवा कांग्रेस के पक्ष में है। कांग्रेस सभी छह सीटों पर जीत दर्ज करेगी और बीजेपी को कड़ी मात देगी। वहीं प्रदेश की कानून व्यवस्था पर चिंता जाहिर करते हुए सचिन पायलट ने कहा कि राजस्थान में हिंसक घटनाओं की संख्याओं में बढ़ोतरी हुई है। हाल ही में प्रदेश में बलात्कार और डकैती की कई घटनाएं हुई हैं। उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद है कि राज्य सरकार लोगों में विश्वास जगाने के लिए बहुत गंभीर और सख्त कदम उठाएगी। जापान में शानशान तूफान की वजह से तीन लोगों की मौत हो गई। यह चक्रवात 250 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ रहा है। इसको लेकर जापान के मियाजाकी और कागोशिमा राज्यों में सरकार ने चेतावनी जारी की है। भारी बारिश और तेज हवाओं के चलते हवाई यात्रा भी बाधित हुई है। वहीं 2.5 लाख से ज़्यादा घरों की बिजली गुल हो गई है। तूफान की वजह से बाढ़ और भूस्खलन से भी काफी नुकसान हुआ है। मौसम विभाग ने बताया कि तूफान शशान ने आज सुबह दक्षिणी क्यूशू के पास दस्तक दी, जहां 24 घंटे में 60 सेंटीमीटर तक बारिश होने के आसार हैं। विभाग ने लोगों से सामुदायिक केंद्रों और अन्य सुविधाओं में शरण लेने की अपील की है। अधिकारियों ने चेतावनी दी है कि ये तूफान इस क्षेत्र में आने वाले सबसे शक्तिशाली तूफानों में से एक हो सकता है। सरकारों ने कई प्रांतों में लाखों लोगों को सुरक्षित स्थानों पर जाने के आदेश दिए हैं। मुख्य कैबिनेट सचिव ने बताया कि तूफान की वजह से तीन लोगों की मौत हुई है, एक लापता है, दो गंभीर रूप से घायल हो गए और पांच को मामूली चोटें आई हैं। चक्रवात की वजह से सभी सरकारी विभागों को हाई अलर्ट पर रखा गया है। ये चक्रवात पहले भी कई बार तबाही मचा चुका है, जिसकी वजह से दो सौ उन्नीस घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को जापान में रद्द कर दिया गया है। सरकार ने कहा कि तूफान की वजह से दोनों राज्यों के आठ लाख लोगों को यहाँ से दूसरी जगह पर भेजा जाएगा। राजधानी टोक्यो में फिलहाल बुलेट ट्रेनों, ट्रेन उड़ानों और डाक सेवाओं पर अगले आदेश तक रोक लगा दी गई है। hindi samachar यहीं समाप्त होता है। मुझे दें इजाज़त, बाकी खबरों के लिए बने रहें siasat tv के साथ।